क्या साउथ इंडस्ट्री की सिर्फ तीन फिल्मों ने कर दिया है बॉलीवुड को तबाह? चलिए आइए इस बारे में बात करते हैं। स्वागत है आप सभी का bollywood spy में, मैं हूं अदिति शर्मा। तो लो जी दोस्तों, एक टाइम था जिस वक्त इंडिया में सिर्फ और सिर्फ बॉलीवुड का बोलबाला था। अगर देखा जाए तो साउथ में जो लोग काम करते थे वो चाहते थे कि हमें बॉलीवुड में मौका मिले, लेकिन अब वक्त बदल चुका है, हालात बदल चुके हैं, सब उल्टा हो गया है। अब ऐसा लग रहा है कि बॉलीवुड स्टार्स चाहते हैं कि भाई हमें साउथ की फिल्मों में ले लो, क्योंकि चीजें उल्टी हो गई हैं। अब साउथ बॉलीवुड पर भारी पड़ चुका है और एक किस्म से इस साल तो मतलब ये लग रहा है, लोगों का ये कहना है कि साउथ ने बॉलीवुड को नश्तो नाबूद कर दिया है। जी हाँ, एकदम से मतलब बॉलीवुड की टाइटा फिश हो गई है और यहाँ पर तीन फिल्में इस साल बहुत बुरे तरीके से बॉलीवुड पर भारी पड़ी है, जिन्होंने बॉक्स ऑफिस पर अपने ऐसे झंडे गाड़े कि उस वक्त कोई भी बॉलीवुड की फिल्म चल ही नहीं पाई, टिक ही नहीं पाई। यहाँ पर सबसे पहले लोगों का कहना है कि भाई Pushpa ने एक भी बॉलीवुड की फिल्म चलने नहीं दी, जब Pushpa जो है बॉक्स ऑफिस पर राज कर रही थी। उसके बाद आई RRR, सेम चीज वहां पर भी हुई। और उसके बाद केजीएफ चैप्टर टू ने तो मतलब अभी तक जो है वो तहलका मचाया हुआ है। अभी तक बॉलीवुड की कोई फिल्म जो है बॉक्स ऑफिस पर नहीं टिक पा रही है दोस्तों। एक महीने से ज्यादा इस फिल्म को रिलीज हुए हो चुके हैं, लेकिन अभी भी जो हिंदी वर्जन की कमाई है वो करोड़ों में चल रही है। बात लाखों तक अभी भी नहीं पहुंची है, बात करोड़ों तक ही चल रही है और साढ़े चार सौ करोड़ का टारगेट अभी भी ये लोग लेकर चल रहे हैं। तो कहीं ना कहीं अब लोगों को लगता है कि भाई बॉलीवुड का तो काम तमाम कर दिया है, साउथ की तीन फिल्में ही, अगर हम इसी साल की बात करें तो अभी साल खत्म नहीं हुआ है, अभी फिल्में और आनी बाकी है। तो यहाँ पर इन्हीं फिल्मों ने भाई बॉलीवुड को बहुत बुरे तरीके से मात दी है। क्या आपको भी ऐसा ही लगता है? कमेंट्स में जरूर बताइए।